हेलो दोस्तों, नमस्ते and welcome back to Playmaker India. तो भाई मेरे डीएम्स भर चुके हैं सच में यार, Mohun Bagan जीती शील्ड एंड उसके बाद में से जो मैसेजेस आ रहे हैं, क्योंकि मैंने वीडियो बनाया, मैंने शॉर्ट बनाया और उसमें मैंने मेंशन किया कि भाई AFC Champions League में Mohun Bagan खेलेगी और कैसे खेलेगी मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। AFC Champions League में नहीं, AFC Champions League 2 में खेल रही है एंड बहुत लोग जो है कंफ्यूज हो रहे हैं इस चीज को लेकर। ऑल्सो सब बहुत लोग जो है पूछ रहे हैं कि ईस्ट बंगाल कैसे क्वालिफाई करेगी and also SAFF Club Championship का क्या हो गया। तो आज इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में फुल बात करने वाले हैं, तो वीडियो को जरूर अंत तक देखें to understand this topic and also don't forget to like, subscribe and share दोस्तों। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। पहले बात करेंगे हम लोग AFC Champions League के बारे में। Not only that, will be talking about the new system what AFC has introduced. तो आपको पता है Asian football कॉन्फेडरेशन जो है हमारा, उन्होंने यहाँ पे नया सिस्टम इंट्रोड्यूस किया है ये साल से, मतलब तो आने वाला साल है 24-25 सीजन, ये थोड़ा सा चेंजेस होने वाला है इसमें थोड़ा
प्रोग्राम में थोड़ा चेंज रहने का।
कि क्या चेंज है यहाँ पे। ये सिस्टम जो अपना था अभी फिलहाल AFC Champions League था और एएफसी कप था, ये दो टॉप टायर कॉम्पिटिशन्स थे। तो ये साल जो है और एक टॉप टायर कंपटीशन ऐड किया गया है जिसका नाम है एएफसी चैलेंज कप। जो पहले AFC Champions League थी, अभी उसको चेंज करके AFC Champions League इलाइट बनाया गया है, जो कि आपका फर्स्ट टायर होगा, टॉप टीम्स इसमें खेलेंगे। उसके बाद में आपका जो एएफसी कप था इसको चेंज करके AFC Champions League 2 बनाया गया है, ठीक है। उसके बाद आपका जो थर्ड टायर है वो है एएफसी चैलेंज कप। तो भाई फिलहाल ये तीन टायर है, जैसे हम लोग देखते हैं यूरोप में यूएफा चैंपियंस लीग है, यूएफा यूरोपा लीग है, उसके बाद में आपका कॉन्फ्रेंस लीग है। ऐसा सेम फॉर्मेट जो है यहाँ पे एशिया में भी बनाया गया है। बट यूरोप में आप देखो बहुत सारे ढेर सारे क्लब्स खेलते हैं, बट यहाँ का सिस्टम जो है वैसा सेम नहीं है। यहाँ के जो फॉर्मेट है वो बहुत छोटा फॉर्मेट है, बहुत कम क्लब्स को यहाँ पे मौका दिया जा रहा है। उसमें हम लोग बाद में जाएँगे, उसके बारे में अभी बात नहीं करेंगे इस वीडियो में। सिंपल सा यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करना चाहूंगा कि भाई इंडिया के कितने क्लब्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं इंडिया को। तो भाई इंडिया का कोई भी क्लब रिप्रेजेंट नहीं करेगा इंडिया को in the AFC Champions League elite. जैसे आप सबको पहले पता था यार, मुंबई सिटी जो है शील्ड जीतने के बाद में AFC Champions League के मैचेस खेले थे, एशिया के टॉप टायर के टूर्नामेंट में खेले थे। बट नेक्स्ट सीजन से because of the coefficient ranking या फिर आप क्लब रैंकिंग बोलो या फिर हमारा जो परफॉर्मेंस रहा है क्लब कॉम्पिटिशन्स में कॉन्टिनेंटल लेवल पे उतना कुछ खास नहीं रहा है, वहां से हमको पॉइंट्स नहीं मिले हैं, इसलिए हमारा कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं रहेगा in the AFC Champions League elite. But वहीं हम लोग AFC Champions League 2 की बात करें तो यहाँ पे दो रिप्रेजेंटेटिव है, एक डायरेक्ट स्पॉट मिला है, सीधा ग्रुप स्टेज में खेला है, और दूसरा जो है क्वालिफाइंग राउंड से जाएगा ग्रुप स्टेज में। आपको पता होगा ये जो लीग शील्ड जीतने के बाद Mohun Bagan को यहाँ पे एक डायरेक्ट ग्रुप स्टेज का स्पॉट मिला है into the AFC Champions League 2।
टू हाँ याद रखना भाई टू बोल रहा हूँ AFC Champions League इलाइट नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है? तो ये शील्ड जीतने के बाद उनको डायरेक्ट स्पॉट मिला है। वहीं East Bengal after winning the Super Cup उनको यहाँ पे मौका मिला है क्वालिफाइंग प्लेऑफ्स खेलने का। जैसे लास्ट टाइम Mohun Bagan को और उड़ीसा को दोनों का चांस मिला था, उड़ीसा को डायरेक्ट ग्रुप स्टेज मिला था और Mohun Bagan जो है यहाँ पे क्वालिफाइंग प्लेऑफ्स खेल के मैचेस खेल के फिर उसके बाद ग्रुप में आई थी। बट लास्ट टाइम आउट के जैसा यहाँ पे आ, बस हम लोग SAFF चैंपियनशिप जैसा नहीं खेलेंगे क्योंकि साफ क्लब्स ही थे उनके साथ में हमको भिड़ना था हमारे दो क्लब एक ही ग्रुप में आए थे तो इस टाइम ऐसा नहीं होने वाला इस टाइम थोड़ा सा सिस्टम अलग रहने का ओके तो ये फ़िलहाल तो क्वालिफाइंग सिनेरियो मैंने बता दिया भाई कैसे क्वालिफाई करने वाले हैं आगे टीम्स। अगर हमको AFC Champions League इलाइट खेलना है, क्योंकि ये बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं बार बार कि भाई इंडिया जो है AFC Champions League इलाइट में टॉप टायर में कैसे आएगा। अगर टॉप टायर में आना है तो हमको AFC Champions League टू जीतना पड़ेगा। और AFC Champions League टू जीतने के लिए भाई साहब आपको बहुत बड़े बड़े क्लब्स को हराना पड़ेगा, क्योंकि ये पहले के जैसा नहीं है भाई, सिस्टम फुल ऑन चेंज हो चुका है यहाँ। ठीक है? तो अभी फ़िलहाल के लिए हम लोग को AFC Champions League टू में कितने कैसे अच्छे परफॉर्मेंस दे उसके ऊपर ध्यान देना है, ना कि जीतने का, बिकॉज़ जीतना इट्स वेरी फार, बहुत बहुत दूर का ड्रीम है भाई मेरे हिसाब से अभी फ़िलहाल में, ठीक है। तो एएफसी चैलेंज कप में क्या सिनारियो है? एएफसी चैलेंज कप में कोई इंडियन टीम फ़िलहाल है नहीं। लो रैंक्ड जिसकी कोएफिशिएंट रैंकिंग बहुत कम है, वो कंट्रीज़ के टीम्स जो है यहाँ पे एएफसी चैलेंज कप में खेलने वाले हैं। हो सकता है इंडिया का जो है आगे जाते हुए कोई रिप्रेजेंटेटिव आ जाए, डिपेंड्स कि हमको स्लॉट्स कैसे मिलेंगे। हो सकता है टू प्लस वन का स्लॉट मिल जाए इन फ्यूचर, तो वो तो आगे बात होगी उसके बारे में और जब होगा तब देखा जाएगा। तो यहाँ पे SAFF Club Championship का क्या हो गया भाई, क्योंकि SAFF Club Championship को लेके भी बहुत सारे सवाल उठ रहे थे कि भाई SAFF Club Championship कब से स्टार्ट होने वाली है, उसका फॉर्मेट क्या होने वाला है। तो ये जो साउथ Asian football federation है उन्होंने डिसाइड किया to introduce SAFF club championship ये साल से। जो ऑफ सीजन होगा मेरे हिसाब से जुलाई या अगस्त का जो ऑफ सीजन होगा उसमें आपको SAFF Club Championship के मैचेस देखने के लिए मिलेंगे। अभी तक कोई डेट आउट नहीं हुए हैं, कोई स्केड्यूल आउट नहीं हुआ है, प्रॉपर फॉर्मेट भी बाहर नहीं आया है, बट जितनी न्यूज़ है मेरे पास में, जितना आ, क्या बोलते हैं उसको, आ, जितनी अपडेट मिली है उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे कि एक साउथ एशियन क्लब चैंपियनशिप है। पहले सोलह टीम की बात हो रही थी, बट कट करके अभी आठ टीम्स बताए जा रहे हैं और ऊपर से इंडिया को जो है दो क्लब रिप्रेजेंट करेंगे in the SAFF club championship. तो वो दो क्लब कौन से होंगे? अगर आप आईएसएल टेबल पे थोड़ा सा ध्यान डालोगे यहाँ पे, जो सेकंड और थर्ड फिनिश कर रही है that is
Mumbai city and उसके बाद है एफसी गोवा।
ये दो क्लब्स जो हैं इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे in the SAFF club championship.
तो भाई इनका प्रेजेंस रहेगा और इनको ही अपॉर्चुनिटी मिलेगी to represent India at the continental level, क्योंकि SAFF Club Championship भी जो है वो भी कॉन्टिनेंटल लेवल पे आ रहा है और इसका सिग्निफिकेंस जो है इन फ्यूचर जाते हुए बढ़ सकता है। तो भाई फिलहाल जो है इतनी ही न्यूज़ है SAFF Club Championship को लेके and also AFC Champions League elite को लेके, you know league 2 को लेके और एएफसी चैलेंज कप को लेके। और आगे जो भी नए अपडेट्स आएँगे और नई न्यूज़ आएगी हम लोग जरूर आपके साथ में शेयर करेंगे। तो भाई please don't forget to like, don't forget to subscribe. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करो जिनको हमारे क्लब कॉम्पिटिशन्स के बारे में पता नहीं है और कौन से क्लब जो है रिप्रेजेंट कर रहे हैं इंडिया को at the SAFF Club Championship के बारे में पता नहीं है। तो, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अंटिल देन जय हिंद और जय भारत।